Hello friends, welcome to Gate Smasher. The topic is secondary index. Secondary index U G C net और गेट के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही। सबसे बड़ा प्रॉब्लम है यहाँ पे कि जितने भी मटेरियल ऑनलाइन अवेलेबल है या इवन हमारे पास ऑफलाइन भी अवेलेबल है बुक्स में, secondary index टॉपिक जो है वो हंड्रेड परसेंट क्लियर नहीं होता वहां से। तो इस वीडियो में मैं बहुत ही बहुत ही बिल्कुल बेसिक लेवल से स्टार्ट कर रहा हूं ताकि आपको पूरा ये टॉपिक, पूरा बिल्कुल कॉन्सेप्ट हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाए। तो secondary index हम स्टार्ट करते हैं कि कहां से secondary index हम लगाते क्यों हैं, होता क्या है, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है और पूरा सिनेरियो हम डिस्कस करेंगे। तो टाइप्स ऑफ इंडेक्सेस में हमारे पास आते हैं primary index, clustered, secondary. Primary और क्लस्टर की मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है और उनका लिंक जो है मैं आपके साथ शेयर करूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। यहां पे हम स्टार्ट कर रहे हैं secondary index. तो जैसा कि नाम में ही है सेकंड, सेकंड, सेकंड का मतलब है दूसरा, कि ऑलरेडी डेटाबेस में एक index लगा हुआ है, आपको एक और index बनाना है। अब इसका रीजन क्या है वो भी आपको बताता हूं। सबसे पहले तो हम secondary index कब लगाते हैं? Secondary index लगाते हैं जब डेटा हमारा अनऑर्डर्ड है। ऑलवेज रिमेंबर, जब डेटा हमारा अनऑर्डर्ड है, मैंने टाइप्स ऑफ इंडेक्सेस में एक टेबल शेयर किया हुआ है, आप उस टेबल से भी चेक कर सकते हो। जब डेटा मेरा अनऑर्डर्ड मतलब सॉर्टेड नहीं है, तो उस केस में हम कौन सा index लगाते हैं? सेकेंडरी। तो उस केस में हमारे पास दो केस बनते हैं फर्दर, कि या तो डेटा की है या डेटा नॉन की है। तो अगर मैं बात करूं secondary index, तो हम क्यों लगाते हैं सेकंड? जब ऑलरेडी एक index लगा हुआ है तो क्यों हम लगाते हैं? जैसा कि मैंने हार्ड डिस्क में डेटा डाला हुआ है एम्प्लॉय का, employee I D, employee name, let's say PAN number. तो डेटा जो है वो ऑलरेडी सॉर्टेड है on the basis of employee I D, because employee I D एक प्राइमरी की है, तो यानी वो क्या है, की वैल्यू है, मतलब यूनिक है, यूनिक भी है और not null भी है, और उस डेटा को ऑलरेडी सॉर्ट किया हुआ है on the basis of employee I D. क्योंकि मोस्ट ऑफ the search क्या होती है कि find the name of the employee जिसकी एम्प्लॉय आईडी ये है, find the detail of the employee whose employee I D is ten, find the address, find the means find the detail of the employee whose employee I D is this. मतलब सारे के सारी क्वेरी अगर एम्प्लॉय आईडी के बेस पे आ रही है तो आप क्या यूज करो, प्राइमरी index यूज करो। Primary index which is always sparse, जो बुक के आगे भी होता है, that is also known as primary index. तो ये index मेरा ऑलरेडी लगा हुआ है जहां पे की वैल्यू क्या है मेरी, employee I D, employee I D के बेस पे बना रखा है। लेकिन कई बार क्या होता है कि जब क्वेरीज, अब यूजर जब क्वेरी लिख रहा है तो मोस्ट ऑफ the time तो यूजर हमेशा एम्प्लॉय आईडी के बेस पे ही लिखेगा। या अगर मैं स्टूडेंट के टेबल की बात करूं तो स्टूडेंट का डेटा हम कैसे सर्च करेंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर से।
I R C T C में ट्रेन की इंफॉर्मेशन कैसे सर्च करते हैं? ट्रेन के नंबर से। लेकिन कोई ऐसा जरूरी नहीं है, कई बार हमारे पास सर्च करने के लिए कुछ और कॉलम की भी जरूरत पड़ जाती है। जैसे अगर मैं एम्प्लॉय नेम का यूज करूं कि find the detail of the employee whose name is Ram, या find the detail of the employee whose PAN card number is this, तो उस केस में प्राइमरी index तो फेल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि प्राइमरी index तो लगा एम्प्लॉय आईडी के ऊपर और क्वेरी क्या है, on the basis of employee name या पैन कार्ड, तो उस केस में प्राइमरी index हमारा फेल हो जाएगा एक तरीके से। फेल इन the sense कि कुछ केसेस में फेल हो जाएगा, मोस्ट ऑफ the cases में तो अच्छा परफॉर्म करेगा। तो उस केसेस में हम यूज करते हैं क्या, secondary index. तो यहां पे secondary index, जैसा कि मैंने अभी बताया था आपको कि की या नॉन की, डेटा अनऑर्डर्ड होगा। अनऑर्डर्ड का मतलब है जैसे A B A B C D, ना तो कोई इसमें ऑर्डर है, मतलब यहाँ पे कोई ऑर्डर भी नहीं है, और दूसरा की भी हो सकता है नॉन की। तो अगर मैं सबसे पहला केस ले रहा हूं की, की मतलब कैंडिडेट की, की मतलब कैंडिडेट की, या फिर आप बोल सकते हो यूनिक, जहां पे डेटा हमारा यूनिक है। तो अगर मैंने यहाँ पे यूनिक लिया PAN card, because PAN card number क्या होता है, यूनिक होता है, बट ये ऑर्डर नहीं है और ना इसको आप ऑर्डर कर सकते। क्यों? क्योंकि डेटा ऑलरेडी ऑर्डर्ड है एम्प्लॉय आईडी के बेस पे। अगर आपने इसको भी ऑर्डर कर दिया ना तो ये सारा शफल हो जाएगा, तो अगर ये शफल हो गया तो प्राइमरी index फेल हो जाएगा। तो प्राइमरी तो इंपॉर्टेंट है ही, सेकेंडरी लगा रहे हैं। तो secondary index देखो इसका कैसे बनाया, बहुत ही सिंपल है। पैन कार्ड का डेटा यूनिक है बट ऑर्डर नहीं है, बट एम्प्लॉय जब हम इसका index बना रहे हैं, ये जो बना रहे हैं हम इसका index, तो देखो index में हम हमेशा सॉर्टेड लेंगे, सॉर्टेड। index को अनसॉर्टेड करने का क्या फायदा? आप बाइनरी सर्च लगा सकते हो बाद में, और बाइनरी सर्च ऑब्वियसली हमारा टाइम कंज्यूमिंग नहीं होता, हमारा टाइम सेविंग होता है। तो यहां पे आप क्या करो, इसको सॉर्टेड कर दो, इसको ऑर्डर कर दो, और साथ में हमारे पास पॉइंटर्स है, पॉइंटर्स। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन क्या आता है कि secondary index अगर मैं की पे लगा रहा हूं, की वैल्यू पे, तो क्या ये डेंस बनेगा या sparse? It is always dense, it is always dense. क्यों? क्योंकि आप प्राइमरी index की तरह यहां पे आप एंकर नहीं बना सकते। एंकर मतलब कोई लीडर नहीं है। ये देखो इस ब्लॉक का, अगर मैं इस ब्लॉक वन की बात करूं तो इस ब्लॉक में लीडर कौन है? कोई भी लीडर नहीं है। तेईस कहेगा मैं लीडर हूं, बासठ कहेगा मैं लीडर हूं, वो कहेगा मैं लीडर, इन the sense कि कौन इस पूरे ब्लॉक को रिप्रेजेंट कर सकता है? कोई भी नहीं कर सकता, क्योंकि ये सॉर्टेड नहीं है। मतलब यहाँ पे ये वाला जो है सॉर्टेड नहीं है। चालीस, इक्यावन, बासठ, thirty three, this block is not sorted. तो यहां पे मैंने क्या किया, उसको सॉर्टेड फॉर्म में लगा दिया। तेईस, रिप्रेजेंट कर रहा है, थर्टी थ्री, फोर्टी। तो हर रिकॉर्ड के लिए डेटाबेस में हर रिकॉर्ड के लिए एक पॉइंटर बनाना पड़ेगा, तो इसको हम बोलते हैं डेंस। तो टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स कितने हो जाएंगे index में? नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स कितने होंगे? जितना नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स है हार्ड डिस्क के अंदर, जितने नंबर ऑफ, मैं यहां पे लिख देता हूं, number of records in index is always equal to number of records in hard disk, in hard disk, तभी हम उसको बोलते हैं डेंस। तो ये तो चलो सॉल्व हो गया। डेंस अगर हम बना रहे हैं की के बेस पे, secondary index में अगर हम बना रहे हैं पैन कार्ड के बेस पे, ये क्या है, पैन कार्ड के बेस पे मैंने बनाया तो मेरा ये बन गया। तो कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी? Log n, log n, where n is the number of blocks, where n is the number of blocks in index table, n is the number of blocks in index table plus one. Plus one क्यों? क्योंकि यहां से आपको सिर्फ एक पेज नंबर मिलेगा, वो पेज नंबर या ब्लॉक नंबर आपको उस ब्लॉक पे लेके जाएगा, फिर आपको उस ब्लॉक को सर्च करके डेटा निकालना है। तो लॉग एन प्लस वन। अब हम बात करते हैं अगर डेटा मेरा अनऑर्डर्ड तो है ही, because unordered तो है ही, नॉन की है, मतलब ये वर्स्ट केस है कि ना तो डेटा ऑर्डर है और ना ही डेटा की है। जैसे कि अगर मैं नेम की बात करूं तो नेम देखो A B A C A D E F like that, तो ना तो डेटा ये ऑर्डर्ड है और ना ही डेटा ये आपका की है, मतलब डेटा यूनिक भी नहीं है। तो इस केस में भी कौन सा index लगेगा? सेकेंडरी। लेकिन कैसे लगेगा ये भी आप देख लीजिए। यहां पे मैंने ये जो है secondary index यहां पे भी बना रहा हूं। ये secondary index जो है किसके ऊपर बना रहा हूं, कौन सी की वैल्यू यूज कर रहा हूं, की मतलब सर्च की वैल्यू। यहां पे सर्च कौन सा, किसके बेस पे, नेम के बेस पे सर्च कर रहा हूं। तो index टेबल में आपको मल्टीपल ए नहीं लेने या मल्टीपल बी नहीं लेने, तो फिर होगा कैसे? अगर मैं ए को सर्च कर रहा हूं, let's say if I want to search A, in arrows को मैं यहां से रिमूव कर देता हूं क्योंकि ये इसको इस वाले index टेबल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब हम बात कर रहे हैं दूसरे index टेबल की, जहां पे मैं नेम के बेसिस पे बना रहा हूं। तो अगर मैं ए के लिए एक पॉइंटर बनाता हूं तो मैं कहां बनाऊं, क्योंकि ए तो यहां भी है, यहां भी है, यहां भी है, मल्टीपल जगह पे है। तो यहां पे ऑलवेज रिमेंबर एक इंटरमीडिएट लेयर भी बनेगी, इंटरमीडिएट लेयर, और वो इंटरमीडिएट लेयर होगा क्या, block of record pointers, block of record pointers, क्योंकि यहां पे मल्टीपल एज है, multiple A, multiple B, multiple C, लेकिन index टेबल में आपको मल्टीपल नहीं बनाना, मल्टीपल बनाने का फायदा ही नहीं है, index भी डुप्लीकेट हो जाएगा। तो आप index में बनाओ एक ए, और आपको पता है कि यहाँ पे मल्टीपल एज हैं, तो एज का आप एक अपना ब्लॉक बना दो, मतलब एज का पूरा एक ब्लॉक जहां पे ये ब्लॉक इस रिकॉर्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है, ए वाला, ये ए इसको कर रहा है, ये ए लेट से इसको कर रहा है, और यहाँ पे अगर लेट से एक और ए है तो ये इस वाले ए को रिप्रेजेंट कर रहा है, और इस पूरे ब्लॉक को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है। ऐसे ही बी के लिए एक और बनाना पड़ेगा, बी के लिए भी एक और ब्लॉक बनाना पड़ेगा, ब्लॉक ऑफ रिकॉर्ड पॉइंटर्स, जहां पे वो बी को रिप्रेजेंट करेगा। यहाँ पे लेट से एक बी ये रहा, और लेट से अगर मैं यहाँ पे बी लेता हूँ तो एक बी आपका ये रहा, और यहाँ पे बी के लिए ये, तो ये जो है इंटरमीडिएट लेयर बनेगी। तो यहाँ पे सर्चिंग जो है, पहली बात तो ये अगर मैं बात करूं तो ये क्या होगा, ये डेंस और स्पार्स मिक्स हो गया, डेंस और स्पार्स मिक्स हो गया। क्यों? क्योंकि अगर आप इंटरमीडिएट और index की बात करो, ये secondary index और इंटरमीडिएट की बात करो, ये तो बनेगा स्पार्स, क्योंकि ए के लिए एक ब्लॉक पॉइंटर, बी के लिए एक ब्लॉक पॉइंटर। लेकिन अगर यहां से इंटरमीडिएट से डेटा की तरफ बात करो, ये क्या बनेगा, डेंस बनेगा। क्यों? क्योंकि देखो ए मल्टीपल एज हैं, तो हर ए के लिए आपको एरो पॉइंटर बनाना पड़ेगा। तो ये डेंस और स्पार्स एक तरह से मिक्स हो गया, तो आप कह सकते हो डेंस ही है, क्योंकि ओवरऑल डेंस और स्पार्स में अगर देखा जाए तो डेंस की ज्यादा है प्रॉब्लम, तो हम ऑब्वियसली डेंस ही लेके चलते हैं कि इसको डेंस ही बनेगा ये। और इसमें टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की अगर बात करें तो ध्यान से देखो, time complexity log two n, log two n, इसको तो सर्च करने में आपको टाइम लगेगा ही, जो भी टाइम लगेगा, अगर n number of blocks है मेरे तो log to N तो इसका प्लस प्लस ये नंबर ऑफ ब्लॉक, ये कितने ब्लॉक हो सकते हैं, ये भी तो मल्टीपल ब्लॉक हो सकते हैं, लाइक ए के लिए, बी के लिए, सी के लिए, डी के लिए, ये भी हमारे पास बहुत सारे नंबर ऑफ ब्लॉक्स हो सकते हैं। तो आपको एक सर्च यहां से आपको पता लगेगा, ओके ए से आपको पता लग गया आपको इस तरफ जाना है, तो एक सर्च ये, फिर वो ए के अंदर आपको सर्च करना पड़ेगा और वो ए आपको फिर दूसरे ए की तरफ लेके जाएगा, तो एक सर्च और एक्स्ट्रा हो गया। मतलब यहाँ पे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मेरी बढ़ गई, यहाँ पे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मेरी बढ़ गई, क्योंकि पहले सर्च आपको यहाँ करना है, फिर सर्च आपको यहाँ करना है। यहाँ पे भी n मतलब वन सर्च नहीं है, हो सकता है ये नंबर ऑफ पॉइंटर्स मेरे बहुत ज्यादा हो, ये नंबर ऑफ पॉइंटर्स मेरे बहुत ज्यादा हो, तो इसको आप log n plus two ना मान के चलो, ये उससे भी ज्यादा बनेगी, because पहले तो आपको लॉग एन यहाँ पे सर्च, फिर इसमें हो सकता है बहुत सारे ब्लॉक्स हो, इसमें बहुत सारे रिकॉर्ड पॉइंटर्स हो, हो सकता है n number of record pointer हो, तो यहाँ पे मेरे पास एन पॉइंटर्स को सर्च करना पड़ेगा, वो आगे मुझे एक वैल्यू पे लेके जाएगा। तो इसमें एक्स्ट्रा लेयर हो गई, एक लेयर जो है वो एक्स्ट्रा हो गई। So this is how we actually represent the secondary index key और नॉन की के बेसिस पे। तो ये हमने की के बेस पे बनाया, ये हमने नॉन की के बेस पे बनाया। तो आपको ये पूछ सकते हैं कि क्या डेंस बनेगा sparse? Secondary index is always dense. और ये जो बुक के पीछे index होता है उसको हम बोलते हैं जनरली secondary index, क्योंकि बुक के आगे तो ऑलरेडी होगा ही, लेकिन बुक के पीछे भी एक index हो सकता है। अगर बुक का साइज काफी बड़ा हो तो कई बार बुक के पीछे भी होता है। That is called a secondary index. Thank you.